Photojournalism क्या होती है, कैसे एंटर कर सकते हो, आपके अंदर क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए। आज 2022 में photojournalism is visual journalism, जिसमें एक photojournalist फोटो भी खींचता है और वीडियोस भी बनाता है। दुनिया बदल रही है और उसके साथ photojournalism भी बदला है। आपका दोस्त, आपका यार, आपका हमदम, आपका प्यार, Ashokk Verma. तो अब ये जानते हैं कि अगर कोई photojournalism में एंटर करना चाहता है तो उसे क्या करना चाहिए। जब भी हम कोई चीज़ कर रहे हैं या कुछ करना चाहते हैं तो हमें उसके बारे में पूरी पूरी नॉलेज होनी ज़रूरी है। तो उसके बारे में रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। आपके दिमाग में कोई ऐसे तस्वीरें हैं कि भाई photojournalist तो एक वॉर फोटोग्राफर होता है जो वॉर में जाता है या कॉन्फ्लिक्ट एरिया में जाकर पिक्चर्स खींचता है, सिर्फ वो ही photojournalist होता है। तो इस मिसकंसेप्शन को आप अपने दिमाग से निकाल दें। एक photojournalist सब कुछ करता है। वो एक वो इंसान है जो अपनी कहानियाँ विजुअल्स के द्वारा लोगों तक पहुंचाता है। एक photojournalist भी जर्नलिस्ट है, लेकिन उसका जो टूल है वो कलम ना होकर वो उसका कैमरा है, जिससे वो वो कहानी दिखाता है जो वो अपने सामने देख रहा होता है। Journalism is about our life, इस दुनिया के बारे में, और इस दुनिया में सब कुछ हो रहा है। तो जर्नलिज्म में वॉर भी आ सकता है, जर्नलिज्म में स्पोर्ट्स भी आ सकता है, जर्नलिज्म में पोर्ट्रेट्स भी आ सकते हैं, जर्नलिज्म में इवेंट्स भी होते हैं, एक्सीडेंट्स होते हैं, मौसम होता है, सब कुछ। तो एक photojournalist का काम इन सारी चीज़ों को कवर करना होता है क्रिएटिव वे में और स्ट्रॉन्ग विजुअल्स के द्वारा आप तक पहुंचाना होता है। पहले इसके बारे में अच्छे से रिसर्च करें और हो सकता है कि उसके बाद आप सोचो कि नहीं भाई मैं तो ऐसा करना ही नहीं चाहता था, मैं तो सोचता था कि photojournalist कुछ और होता है। बहुत सारा मटेरियल है इंटरनेट के ऊपर, आप अगर जाकर वहाँ पे पढ़ेंगे पता चलेगा कि photojournalism क्या होता है और अभी आज के टाइम पर photojournalism किस तरह से चलता है। फिर जब आपको लगे कि हाँ भाई अब मैं सोच चुका हूँ कि मुझे photojournalism में जाना है, फिर उसके बाद आपको अपना एक काम तैयार करना पड़ेगा। क्योंकि जब आप कहीं जाओगे, आप जाकर ये नहीं बोलोगे कि हाँ मुझे फ़ोटो खींचनी आती है। दूसरे को दिखाने के लिए आपको अपना काम दिखाना पड़ेगा। न्यूज़ बेस्ड स्टोरीज़ के ऊपर काम करो, आप लोगों के ऊपर काम करो, पोर्ट्रेट्स करो, आप इवेंट्स को कवर करो, आपके काम में वैरायटी होनी चाहिए। तो आप टाइम लगाएं, एक स्ट्रॉन्ग बॉडी ऑफ वर्क आपके पास होना चाहिए जो आपका पोर्टफोलियो होगा, जो आपका पासपोर्ट होगा इस इंडस्ट्री में घुसने के लिए और दूसरों को दिखाने के लिए कि हाँ, ये मेरी कैपेबिलिटीज़ हैं। और उन सारी पिक्चर्स में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि वो न्यूज़ हो, कॉम्बिनेशन हो आपकी photography स्किल का प्लस आपकी उस स्किल का जिसमें आप एक कहानी बता पाते हो। और जब हम न्यूज़ रिलेटेड पिक्चर्स कर रहे होते हैं तो उसमें हमारा जो लिखने का स्किल है वो भी बहुत काम आता है, क्योंकि न्यूज़ की पिक्चर्स जब जाती हैं तो उसके साथ उसकी स्टोरी रिटर्न में एज अ photojournalist मुझे खुद लिखनी होती है, जिसको हम कैप्शन बोलते हैं। तो आपको वो लिखने का स्किल भी आना चाहिए, फ़ोटो खींचने का स्किल भी आना चाहिए, प्लस आपको ये जानना भी आना चाहिए कि उसका न्यूज़ एंगल क्या है। तो जब आप ये सारा काम तैयार कर लोगे तो फिर आप रेडी हो लोगों से मिलने के लिए, लोगों को अपना काम दिखाने के लिए, इस इंडस्ट्री में घुसने के लिए। तो आप अपना काम दिखाओगे कैसे लोगों को? आप आज के टाइम पर सोशल मीडिया को यूज़ करो। आप अपने एरिया में जितने भी न्यूज़पेपर्स हैं या इंटरनेशनल News Agencies हैं, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हो। सब लोग अवेलेबल हैं इंस्टाग्राम पर और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। आप उनको ढूंढने की कोशिश करो। ये रिसर्च आपको खुद करनी पड़ेगी, आपको अपना सर्कल बदलना पड़ेगा और ऐसे लोगों के बीच में उठना बैठना पड़ेगा जिस डायरेक्शन में आप जाना चाहते हो। वो photojournalist हो सकते हैं, वो फ़ोटो एडिटर्स हो सकते हैं, वो न्यूज़पेपर्स हो सकते हैं, वो मैगज़ीन्स हो सकती हैं, वो News Agencies हो सकती हैं। तो आप उनके टच में रहो, उनको अपना काम दिखाने की कोशिश करो। आप अपना काम अपलोड करो अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर। आप इंस्टाग्राम पर अपना काम अपलोड कर सकते हो, आप फ्लिकर पे अपना काम अपलोड कर सकते हो, आप अपनी एक वेबसाइट बना सकते हो जहाँ पर आप अपना काम दिखा सकते हो। पर मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि जब भी, भी आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर अपना काम अपलोड कर रहे हो, अगर आप photojournalism के लिए अपलोड कर रहे हो तो आपका सारा काम वहाँ पे photojournalism से ही रिलेटेड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बीच में आप अपने मम्मी की पिक्चर, भाई की पिक्चर, ट्रैवल की पिक्चर कुछ भी घुसा दिया है। आपका काम प्रोफेशनल लगना चाहिए, टू द पॉइंट लगना चाहिए और जो आप दिखाना चाहते हो वो दिखना चाहिए। डिस्ट्रैक्शंस नहीं होने चाहिए। दूसरा तरीका ये है कि आप बहुत सारे इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स होते हैं जहाँ पर एस्टैब्लिश्ड एजेंसीज़ हैं, एस्टैब्लिश्ड फोटोग्राफर्स हैं जो एज अ जज होते हैं, तो वहाँ पर आप पार्टिसिपेट करो। आप पार्टिसिपेट करोगे तो आपको ये भी पता चलेगा कि दूसरे लोग क्या कर रहे हैं, आप कहाँ पर स्टैंड करते हो, आप जीतते हो हारते हो उसके ऊपर टेंशन मत लो, आप पार्टिसिपेट करो। सो यू विल नो कि आप जिस डायरेक्शन में मूव कर रहे हो वो सही डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, वो काम वैसा है जैसा लोग चाहते हैं। और अगर आप यहाँ पर कोई अवार्ड जीतते हो तो डेफिनेटली वो आपको हेल्प करेगा उन लोगों तक पहुँचने में जो आपको काम देंगे। और तरीका ये है कि आप डायरेक्टली विज़िट कर सकते हो अपने एरिया में जो भी न्यूज़पेपर्स हैं या मैगज़ीन्स हैं या एजेंसीज़ हैं, आप उनसे जाकर कांटेक्ट करो, आप उनको अपना काम दिखाओ, फ़ोन करो और एज अ इंटर्न काम कर सकते हो वहाँ पर अगर वो आपको रखते हैं। मेहनत करनी पड़ेगी, धक्के खाने पड़ेंगे, पापड़ बेलने पड़ेंगे, अपने रास्ते अपने आप बनाने पड़ेंगे। मैं सिर्फ आपको गाइड कर सकता हूँ कि हाँ, ये ये रास्ते हो सकते हैं। बाकी चीज़ें आपके काम के ऊपर डिपेंड करेंगी, आप कितने सीरियस हो उसके ऊपर डिपेंड करेंगी, आप कितना सोशलाइज करते हो, लोगों से कितना मिलते हो और कैसे इंटरेक्ट करते हो और अपना काम किस तरह से लोगों को दिखाते हो, उसके ऊपर डिपेंड करेंगी। अब आती है बात कि एक फ़ोटो जर्नलिस्ट के अंदर क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, उसे क्या-क्या आना चाहिए। सिर्फ फ़ोटो जर्नलिस्ट का काम ये नहीं है कि वो सिर्फ फ़ोटो खींच ले। In news and in photojournalism time is the king. आपने एक बहुत अच्छी पिक्चर खींच ली जो बहुत न्यूज़ वर्दी पिक्चर थी, लेकिन आप बैठकर उसको एडिट करे जा रहे हो और दूसरे जो आपके कॉम्पिटिटर हैं उन्होंने वो फ़ोटो खींच के भेज भी दी और वो पब्लिश हो गई, तो आपके न्यूज़पेपर की कोई वैल्यू नहीं होगी, उस पिक्चर की कोई वैल्यू नहीं होगी अगर वो टाइम से नहीं पहुंचती है। तो time is the key in photojournalism. आपको टाइम से जगह पर पहुंचना है, आपको टाइम से पिक्चर खींचनी है और टाइम से पिक्चर भेजनी है। आप अगर टाइम से कुछ काम नहीं कर सकते हो, टाइम के पाबंद नहीं होते हो, आप बोलते हो जो होगा सो देखा जाएगा, तो आप photojournalism में नहीं आ सकते हो। Time is the king in photojournalism, मैं बार बार दोहराऊंगा। तो आपको पंक्चुअल होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़ है कि आपको रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। जब आपके पास कोई असाइनमेंट आता है या आप किसी चीज़ का शूट करने जाते हो तो आपको नॉलेज होनी चाहिए कि आप उस चीज़ के बारे में कितना जानते हो कि अच्छा मैं जिससे मिलने जा रहा हूँ या जिस लोकेशन पे जा रहा हूँ वहाँ पर हो क्या रहा है, वहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, कौन आएगा, चीज़ें को एंटिसिपेट करोगे आप, आपको कौन सा इक्विपमेंट लेके जाना है, क्या करना है। फ़ोटो खींचना तो बाद में होगा, लेकिन उससे पहले ये सारी रिसर्च करना आना ज़रूरी है। फ़ोटो आपने खींच ली, आपको एडिट करना भी आना चाहिए। एडिटिंग का मतलब ये नहीं है कि आप फ़ोटो को मैनिपुलेट कर रहे हो। एडिटिंग का मतलब है कि आप फ़ोटो रेडी करके और कैप्शन लिख के फटाक से भेज सको। टाइम नहीं होता है फ़ोटो जर्नलिस्ट के पास। जिसकी पिक्चर पहले गई वो पिक्चर जीत जाएगी। आपने कितनी ही अच्छी पिक्चर खींची हो, अगर वो टाइम से नहीं पहुंची तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो और क्या इंपॉर्टेंट है, आपको सिर्फ photography ही नहीं, आपको वीडियो बनाना भी आना चाहिए, क्योंकि इस एरा में हमें पिक्चर्स भी खींचनी है, वीडियोस भी बनाने हैं। इंटरनेशनल सिनेरियो क्या चल रहा है, आपकी लोकल सोसाइटी में क्या चल रहा है, क्या न्यूज़ है, उस सब के बारे में आपको अपडेटेड रहना, उसके बारे में नॉलेज को रखना बहुत बहुत ज़रूरी है। अगर आपके अंदर पढ़ने की और सीखने की लालसा नहीं है तो आप photojournalist अच्छे वाले नहीं बन सकते। एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो आपके अंदर होना चाहिए कि इंस्टेंटली आप डिसीजंस लोगे, कैलकुलेटेड रिस्क भी लोगे। डिसीजंस नहीं ले सकते हो, आप कंफ्यूज्ड रहते हो, तो भी आप photojournalism में सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे। अगर इन सारी चीज़ों के ऊपर आप काम कर सकते हो, अगर आपको इन सारी चीज़ों में धक्के खाने का शौक़ है और अगर आप इन सारी चीज़ों को एग्जीक्यूट करके एक अच्छा काम प्रोड्यूस कर सकते हो तो आप photojournalism में एंटर कर सकते हो। अब इसके बाद मैं आपको कुछ ऐसी एजेंसीज़ बताता हूँ जो इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सालों से काम कर रही हैं, तो आप वहाँ जाकर उन एजेंसीज़ का काम देख सकते हो ताकि आपको समझ में आए कि photojournalism में किस किस तरह का काम होता है। उन एजेंसीज़ के लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा और उनके कुछ नाम मैं आपको बता देता हूँ। सबसे मेरी फेवरेट है Magnum Photos. अगर आप Magnum Photos में जाकर देखोगे तो वहाँ पर अलग-अलग फोटोग्राफर्स का काम मिलेगा आपको, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और बहुत कुछ जानने को मिलेगा। सिर्फ देखो नहीं, पढ़ो भी कि वहाँ क्या लिखा हुआ है और क्या हो रहा है। AP, AP is one of the oldest agencies in the world for news, Associated Press बोलते हैं जिसे। AFP एक बहुत अच्छी, बहुत बड़ी इंटरनेशनल एजेंसी है, उसके ऊपर आप देख सकते हो कि वहाँ पर क्या-क्या काम होता है। फिर आती है Reuters, Getty इमेजेस, ये सारी भी एजेंसीज हैं जो न्यूज़ के ऊपर काम करती हैं। सोचने से कुछ नहीं होगा, कदम उठाना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, चीज़ों को समझना पड़ेगा, तभी आप कुछ कर सकते हो। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है कि मैं आपको संक्षेप में सारी चीज़ें समझा पाऊँ, मोटे-मोटे तौर पर बता पाऊँ कि photojournalism में आप एंटर कैसे कर सकते हो। फिर भी अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है, आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आई हैं, तो डेफिनेटली आप मुझे कांटेक्ट करें, नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर photojournalism में आप एंटर करना चाहते हो तो भैया पंक्चुअल होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप टाइम की वैल्यू नहीं करते हो तो photojournalism में एंटर करने की सोचना भी मत। तो इसी के साथ समाप्त करते हैं ये photojournalism वाला वीडियो। मिलते हैं हम फिर अगले किसी और वीडियो में। Till the next time, take care, bye bye and जाओ जाओ देख लो photojournalism क्या होती है। मिलते हैं फिर।